हेलो लर्नर्स, मैं आपके लिए लाई हूँ Holi related new vocabularies, phrases and sentences. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। होली को हिंदी में होली ही कहा जाता है। It is a name of a Hindu festival. Hindu festival का नाम है, ठीक है। और होली खेलने को प्ले होली कहा जाता है, ठीक है। आगे नया वर्ड जानते हैं। फेस्टिवल का मतलब होता है त्योहार। अ डे और time when people celebrate something, ठीक है, स्पेशली रिलीजियस इवेंट होता है वो। आ, कोई भी धार्मिक चीज़ सेलिब्रेट की जाती है, जब मनाई जाती है, उसे त्यौहार कहते हैं, फेस्टिवल कहते हैं। और इसे मनाने के लिए सेलिब्रेट वर्ड आता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड जानते हैं कलर, ठीक है। कलर मीन्स आप समझते हैं रंग, हिंदी में कहें तो। और the fact that something is red, green, yellow, blue etcetera. और होली जैसे कि हम जानते हैं कि रंगों का त्यौहार है, इसे इंग्लिश में कहना हो तो हम कैसे कहेंगे? Holi is the festival of colours. Holi is the festival of colours. अब अगर कहना हो कि बुरा ना मानो होली है, तो हम किस तरीके से कहेंगे? तो don't mind it's Holi, don't mind it's Holi. और हम यह भी कह सकते हैं कि don't get offended it's Holi. Don't get offended, बुरा मत मानो, होली है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हमें कहना हो चलो होली खेलते हैं, लेट्स प्ले होली। बहुत ही सिंपल है, लेट्स प्ले होली। होली खेलने के लिए प्ले वर्ड आता है। अगर हमें ये कहना है कि होली आने वाली है या होली नज़दीक आ रही है, ठीक है, तो कहेंगे Holi is around the corner. Around या राउंड कुछ भी आप कह सकते हैं। होली इज ड्रॉइंग नियर, मतलब होली नज़दीक आ रही है को कहेंगे Holi is drawing near. Next slide में जाते हैं। देखिए होली का वर्ड के लिए हम आता है, जैसे आप पिक्चर में भी देख रहे हैं, होली का वर्ड के लिए आता है bonfire, a large fire that you build outside to burn rubbish और as a part of a festival, ठीक है। तो एक फेस्टिवल का पार्ट होता है जिसमें आप होली का दहन करते हैं और उसे कहते हैं बॉनफायर, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे जाते हैं। अब होलिका जलाने को क्या कहेंगे? तो जलाने के लिए लाइट वर्ड आता है, लाइट द बॉनफायर, होलिका जलाओ, ठीक है। टू बिगिन और to make something begin to burn, ठीक है, कोई चीज़ जलाना या जलाने की शुरुआत करना लाइट कहलाता है। लाइट एक वर्ब की तरह काम करता है। बॉनफायर यहाँ पर आ, हमारा नाउन है। अब होलिका के आसपास आप चक्कर लगाते हैं, ठीक है, उसे कहते हैं रिवॉल्व, परिक्रमा जिसे कहते हैं हिंदी में। तो इसके साथ वर्ड मतलब इसके साथ जो प्रीपोजिशन यूज होती है वो होती है around, revolve around the bonfire something, ठीक है। और इसका मतलब होता है to move in a circle अराउंड अ सेंट्रल पॉइंट, ठीक है, एक सेंट्रल पॉइंट होता है जिसे आप होलिका समझ सकते हैं, बॉनफायर, उसके आसपास चक्कर लगाना, परिक्रमा लगाने को रिवॉल्विंग अराउंड द बॉनफायर कहेंगे। अब इसके Sentences देख लेते हैं। तो सेंटेंस है people light the bonfire on Holi eve. Eve की बात करें तो जो भी फेस्टिवल है उसके एक दिन पहले वाली जो शाम होती है, ठीक है, उसे ईव कहा जाता है। और लोग क्या करते हैं, बॉनफायर होलिका जलाते हैं होली ईव पर, ठीक है। नेक्स्ट हम सेंटेंस देखते हैं, let's revolve around the bonfire and perform the ritual. Ritual perform करने के लिए कोई रिवाज है, अनुष्ठान है, उसे परफॉर्म करना हो, उसके लिए डू और परफॉर्म दोनों ही वर्ब्स यूज़ की जा सकती है। और इसका हिंदी, पूरे सेंटेंस का हिंदी मीन, मीनिंग है, चलो होलिका के आसपास चक्कर लगाते हैं और अनुष्ठान करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखिए, आपको पता होगा कि होलिका में हम कंडों का यूज़ करते हैं, उपला भी कहीं-कहीं कहा जाता है, तो इसको इंग्लिश में कहते हैं काउ डंग केक। क्या कहेंगे? Cow dung cake. Dung cake भी कहीं-कहीं कहा जाता है। तो a flattened and composed mass of animal dung, ठीक है, वो कोई भी एनिमल हो सकता है, used as a fuel for fire, fire के फ्यूल के तरह से इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे जाएं तो होलिका का नेक्स्ट जो वर्ड है हमारा ऐश। अब जब होलिका जल जाती है पूरी तरीके से, होलिका दहन हो जाता है, तो बचती क्या है? राख बचती है Friends. राख जो होती है उसे इंग्लिश में कहा जाता है ऐश, ठीक है। ये क्या होता है? तो ये होता है the grey and black powdery substance, ठीक है, ये आपको इस राइट साइड में दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये एक तरीके का ग्रे और ब्लैक पाउडरी सब्सटेंस होता है जो बर्न करने के बाद लास्ट में बचता है। होलिका के हिस्ट्री की बात करें तो इसमें एक डेविल किंग रहता है हिरण्यकश्यपु, उसका बेटा प्रहलाद, और ये जो प्रहलाद रहता है वो काफ़ी बड़ा भक्त रहता है भगवान विष्णु का, और हिरण्यकश्यप अपने आप को भगवान समझता है और ये बर्दाश्त नहीं कर पाता कि उसका खुद का बेटा उसे भगवान नहीं कंसीडर कर रहा है, ठीक है। तो वो अपनी सिस्टर होलिका को बोलता है कि आप जाके आग में इसके साथ बैठ जाइए, चिता में बैठ जाइए, ठीक है। चिता को कहते हैं पायर। और होलिका को बेसिकली एक वरदान मिला होता है जिससे कि वो आग से जलेगी नहीं, ठीक है। तो वरदान को कहते हैं बून, इंग्लिश में बी डब्ल्यू एन बून। और आगे चलते हैं तो बाद में जब ये सारे रिचुअल परफॉर्म कर दिए जाते हैं, मतलब वो आग में प्रहलाद को लेकर बैठ जाती है, तो बाद में होता ये है कि होलिका ही जल जाती है और प्रहलाद बच जाता है। तो इसी की याद में बुराई पर अच्छाई की जीत जो होती है इसको ही सिंबलाइज करता है, दर्शाता है एक तरीके से होलिका का त्यौहार। और आगे चलते हैं, नया वर्ड जानते हैं तो होता है ये रोस्ट। रोस्ट का मतलब होता है सेकना, टू कुक और टू बी कुक्ड।
in an oven और ओवर अ फायर। ठीक है, कोई भी आग में कोई चीज़ आप सेक रहे हो तो उसे रोस्ट कहेंगे। चलिए Sentences देखते हैं। तो पहला सेंटेंस है lit the bonfire and offer new crops to the bonfire. ठीक है, बॉनफायर मतलब आपको पता है होली का जलाओ और उसको कुछ चीज़ ऑफर करो, कुछ न्यू क्रॉप्स जो रहती हैं। कई कई जगह पर जैसे सागर साइड या कई रीजन्स में इंडिया के ये रिवाज है, ये रिचुअल है कि जब बॉनफायर होता है तो उसमें कुछ रोस्ट की जाती हैं न्यू क्रॉप्स जो रहती हैं और उसको प्रसाद के रूप में बाद में बांटा जाता है। ये एक अदर थिंग है। तो दूसरा सेंटेंस देखते हैं हम, distribute the roasted grain as Holika prasad. ठीक है, तो वही सेंटेंस हमने बना दिया है कि आप जो सेका हुआ अनाज है वो होलिका के प्रसाद के रूप में बांटो। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस पे जाते हैं। In some areas after the bonfire people play Holi with ashes. कई कई रीजंस में होलिका जलाने के बाद होलिका की राख से होली खेली जाती है। नेक्स्ट वर्ड हमारा है कलर्ड पाउडर। ठीक है, कलर्ड पाउडर कहते हैं गुलाल को, अबीर भी कहीं कहीं कहा जाता है, पिक्चर में भी आप देख सकते हैं। वाटर गन या स्क्वर्ट गन कहते हैं पिचकारी को। पिचकारी वर्ड आपने सुना होगा, खरीदने जाते हैं बच्चे। ठीक है, इसे वाटर पिस्टल, वाटर ब्लास्टर या स्क्वर्ट गन भी कहा जाता है। ठीक है, ये ठीक है, पानी फेंकने के काम आती है, जनरली टॉय की तरह भी यूज़ किया जाता है, बच्चे काफ़ी पसंद करते हैं। नेक्स्ट जाते हैं वाटर बॉम्ब्स या वाटर बलून्स। ठीक है, वाटर बॉम्ब जो गुब्बारे नहीं होते वो पानी के जो फेंकते हैं उसे कहा जाता है वाटर बलून्स। ठीक है, ये एक बलून होता है जिसमें that filled with water, water से भरा होता है। सेंटेंस देखते हैं, I have got coloured powder into my eyes, मेरी आंखों में गुलाल चला गया है। ठीक है, इसे बताने के लिए ये सेंटेंस है, I have got coloured powder into my eyes. Next sentence है fill the water guns and make the water bombs fast. जल्दी से जल्दी वाटर गन्स भरो, ठीक है, पिचकारियाँ भरो। भरने के लिए फिल वर्ड आता है और बलून्स हैं उन्हें बनाने के लिए मेक द वाटर बॉम्ब्स आता है। ठीक है, नेक्स्ट है don't throw the water bombs on passers by. ठीक है, पासर्स बाय मीनिंग राहगीर होता है, गुजरने वाले होते हैं, तो कई बच्चे क्या करते हैं उन पर गुब्बारे फेंकते हैं पानी से भरे हुए, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, काफ़ी एक्सीडेंट्स हो जाते हैं इस कारण से। Don't throw the water bombs on passers by.
सॉफ्ट कलर्स, सॉफ्ट कलर क्या होता है? मतलब कच्चे रंग जो इजीली छूट जाते हैं, the colour that easily wash out. Colour को धोने के लिए वॉश आउट वर्ड आता है। अब जानते हैं कि पक्के कलर क्या होता है। Strong colour, fast colour, solid colour, आप कुछ भी कह सकते हैं। और ये ऐसा कलर है जो इजीली नहीं छूटते हैं, इजीली वॉश आउट नहीं होते हैं, गेट ऑफ नहीं होते हैं। The colour that is difficult to get off, निकालने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होते हैं। देखते हैं कि जब हम होली खेलते हैं तो वॉर्न आउट, घिसे पुराने कपड़े जो होते हैं उनसे खेलते हैं, उनको पहन के खेलते हैं, तो उसका इंग्लिश होता है worn out clothes. Worn out clothes means घिसे पुराने डैमेज्ड कपड़े, ठीक है, जो बहुत पुराने हो जाते हैं, टू ओल्ड और damage to use any more. इस तरह के कपड़ों को पहनकर होली खेली जाती है ताकि वो, ठीक है, नए कपड़े खराब ना हो। सेंटेंस देखते हैं तो I only play Holi with soft colours, मैं सिर्फ कच्चे रंगों के साथ ही होली खेलना पसंद करती हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है don't apply solid colours on to my face. Solid colour मतलब जो पक्के रंग हैं वो मेरे फेस पर मत लगाओ। लगाने के लिए अप्लाई आता है। आगे पढ़ेंगे हम क्या क्या वर्ड हैं होली के कलर लगाने के लिए। एवरी वन पुट्स ऑन और वियर्स, पुट ऑन और वियर ये चीज़ पहनने के लिए होती है। और हर कोई worn out clothes on Holi मतलब घिसे पुराने कपड़े ही पहनता है होली पर। स्क्वर्ट, स्क्वर्ट का मतलब एक डायरेक्शन में, जैसे स्क्वर्ट गन हमने पढ़ा था, स्क्वर्ट गन मतलब एक डायरेक्शन में जब पानी या लिक्विड छोड़ा जाता है तो उसको स्क्वर्ट कहते हैं। और जो आप पिचकारी देखते हैं तो उसे हम स्क्वर्ट गन कहते हैं, उसी से बना हुआ है पिचकारी मारने के लिए वर्ड है स्क्वर्ट। इंग्लिश में कहें तो if a liquid squirts और if you squirt it, it is suddenly forced out of something in particular direction. एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जब आप फोर्सफुली फेंकते हैं पानी तो उसे कहते हैं स्क्वर्ट। ठीक है, आगे सेंटेंस देखते हैं इसका, don't squirt water at me, मुझ पर पिचकारी या पानी मत मारो। ठीक है, पिचकारी मत मारो। तो नेक्स्ट है स्प्लैश। स्प्लैश वर्ड आता है काम कि आप उलीचते हैं ना, पानी उलीचते हैं तो उसके लिए काम आता है, उछालते एक तरीके से है। To make liquid fall noisily और fly in drops on to person और थिंग। अगर कोई चीज़ पे पानी गिरता है, जैसे देखिए ये पिक्चर में आपको बताया जा रहा है, ठीक है। सेंटेंस देखते हैं कि don't splash water on my face, splash के साथ ऑन प्रीपोजिशन यूज होती है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा आप, don't splash water on my face, मुझ पर पानी मत उलीचो, ठीक है। नेक्स्ट है थ्रो वर्ड। थ्रो मीन्स होता है फेंकना, और फेंकने के लिए आप थ्रो वर्ड यूज करते हैं। To send something from your hand through the air by moving your hand और आर्म्स क्विकली, ठीक है, आप कोई चीज़ फेंकते हैं तो उसके लिए यूज़ किया जाता है थ्रो। अब जैसे यहाँ पर कलर फेंका जा रहा है इस फोटो में, एग्जाम्पल के लिए लें तो don't throw colours on animals. अब जनरली होता क्या है, होली में एनिमल्स पर लोग कलर फेंकते हैं, पानी फेंकते हैं, तो ये नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए सेंटेंस है कि जानवरों पर कलर मत फेंको, तो don't throw colours on animals. Next slide, next word to dash water. To dash water एक फ्रेज है और इसका मतलब होता है to splash liquid often violently. ठीक है, आप कोई चीज़ छपाक से आप पानी फेंकते हो तो उसके लिए डैश वर्ड यूज़ होता है। तो ये देखिए, छपाक से एक आवाज़ के साथ पानी फेंका जाता है। इसका सेंटेंस है she dashed water on me, उसने मुझ पर पानी फेंका। ठीक है, या कहते हैं ना छपाक से पानी फेंका, उसने मुझ पर छपाक से पानी फेंका। Our next word is to get wet. ये होता है गीले होने के लिए, to come into contact with water और अनदर लिक्विड। आप किसी भी चीज़ से गीले होते हैं, लिक्विड से कोई होते हैं या पानी से होते हैं, तो उसके लिए to get wet word use होता है। अब देखिए एग्जाम्पल के लिए don't play Holi inside the room, घर के अंदर होली मत खेलो, ठीक है, या रूम के अंदर होली मत खेलो। It might get wet, वो क्या हो जाएगा, गीला हो जाएगा, ठीक है, या हो सकता है। नेक्स्ट वर्ड है टू गेट सोक्ड, पूरी तरीके से तरबतर हो जाना, है ना, बहुत ज़्यादा गीला हो जाना कि पानी नीचे तक टपकने लगे, उसको कहते हैं to get soaked. When water और एनी अदर लिक्विड है मेक्स देम एक्सट्रीमली वेट, बहुत ज़्यादा गीला कर दे तो उसके लिए to get soaked word use होता है। ठीक है, तो जैसे कि आप फोटो में देख पा रहे हैं। नेक्स्ट है इसका example, I got soaked because of you, मैं तुम्हारी वजह से पूरी तरह से तरबतर हो गई या हो गया। Next slide, next word drenched. Drench या ड्रेंच्ड एक वर्ब है, वर्ब की तरह यूज किया जाता है। बिल्कुल तरबतर सराबोर कर देना, ये भी भीगने के लिए वर्ड है, ठीक है, भिगो देना। To make somebody और समथिंग कंप्लीटली वेट, ये भींगने के लिए नहीं है, ये भिगोने के लिए है, किसी को भिंगा देना, ठीक है। नेक्स्ट हम जाते हैं इसके सेंटेंस पर। तो I will drench him tomorrow, मैं उसे कल भिग भिगो दूंगा, या you have drenched me, you have drenched me, तुमने मुझे भिगो दिया, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आ जाता है, अब देखो भींगता है कोई इंसान तो ठंड लगेगी और ठंड लगेगी तो कांपेगा, तो शिवरिंग वर्ड आता है कांपने के लिए। To shake slightly specially because you are cold और फ्राइटेंड, ठीक है, या तो आप ठंड से कांपेंगे या डर के मारे कांप सकते हैं। शिवरिंग दोनों के लिए काम आता है, ठीक है, जैसे कि आप फोटो में या पिक्चर में देख रहे हैं। इसका सेंटेंस है don't drench her any more, अब उसे और मत भिगाओ, ठीक है। She started shivering, उसने कांपना शुरू कर दिया है।
Next slide, next word colour. Colour as a verb हम देखते हैं कि कलर लगाने के लिए कलर वर्ड यूज होता है एज अ वर्ब, ठीक है। तो डोंट कलर मी, मुझे रंग मत लगाओ, ठीक है। अब आगे चलते हैं कि और क्या-क्या यूज होता है कलर लगाने के लिए। तो अप्लाई कलर भी यूज होता है, अप्लाई कलर, ठीक है। तो don't apply colours on my face, मेरे चेहरे पर कलर मत लगाओ, ये वर्ड यूज होता है। अब एक और चीज़ है कलर लगाने के लिए, एक और वर्ड है स्मीयर कलर। स्मीयर कलर का मतलब भी होता है कलर लगाना। Don't smear colour on to me, ठीक है, मुझ पर कलर मत लगाओ। आगे चलते हैं, ग्रैब हिम, पकड़ो, उसे पकड़ो, and smear colour on his face, और उसके चेहरे पर कलर लगा दो, ठीक है। नेक्स्ट जाते हैं, my face is smeared with colours, ठीक है, मेरा फेस सराबोर है, सराबोर होना, ठीक है, उसे स्मियर्ड विथ कहते हैं। तो my face is smeared with colours, मेरा फेस कलर्स से सराबोर हो चुका है। नेक्स्ट जाते हैं, नेक्स्ट वर्ड है गेट डॉब्ड विथ, ये भी वर्ड सराबोर होने के लिए ही आता है, ठीक है। गेट डॉब्ड विथ ये फ्रेज है एक। देखिए जैसे कि every Holi the walls of my house get daubed with colours, मेरे घर की दीवारें पूरी तरीके से कलर्स से, रंगों से सराबोर हो जाती हैं हर होली, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, next word consume. Consume word कुछ भी खाने या पीने के लिए यूज़ किया जाता है, टू ईट और ड्रिंक समथिंग, ठीक है। अब वो कुछ भी हो सकता है, जैसे कि एग्जांपल है don't consume hemp. Hemp word हम आगे समझते हैं कि क्या है। हेम्प या कैनाबिस चीज़ होती है, a substance with mind altering property that is prepared from the leaf and flower top on the Indian hemp plant, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। हेम्प का मतलब सिंपली भांग होता है, भांग होली में काफ़ी बनाई जाती है, तैयार की जाती है, पी जाती है, ठीक है। तो hemp is distributed in many places in Holi. Holi में काफ़ी जगहों पर भांग जो है बांटी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं टिप्सी। टिप्सी मतलब स्लाइटली थोड़ा सा ड्रंक हो जाना, थोड़ा सा है ना नशे में होना। तो इसका इंग्लिश में कहें तो स्लाइटली इंटॉक्सिकेटेड और drunk, act foolishly in front of people. तो ऐसे लोग जो टिप्सी हो जाते हैं, थोड़ा सा फुलिश, मूर्ख लोगों की तरह व्यवहार करने लगते हैं, बिहेव करने लगते हैं, ठीक है। तो जैसे कि इमेज में देख रहे हैं, एग्जाम्पल के लिए कहें तो they are a little tipsy, don't give them hemp any more. वो थोड़े से नशे में हो चुके हैं, अब उन्हें और भांग मत दो। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
तो कुछ होते हैं स्वीट्स जो हम प्रिपेयर करते हैं होली पर। होली पर हर घर में बनता है, वो है गुजिया, और गुजिया को इंग्लिश में कहते हैं sweet deep fried dumpling, sweet deep fried dumpling, ठीक है। नेक्स्ट है मठरी, आपने खाई होगी, मठरी आपके घर बनती होगी, उसको कहते हैं फ्लैकी बिस्किट। क्या कहेंगे? Flaky biscuit. नेक्स्ट है मालपुआ, आपने खाया होगा तो उसे कहते हैं पैनकेक, पैनकेक। नेक्स्ट है चावल की खीर, चावल की खीर को कहेंगे राइस पुडिंग। क्या कहेंगे? Rice pudding. साबूदाने की खीर को सागो पुडिंग, ठीक है, सागो पुडिंग। पापड़ बनते हैं कई कई घरों में होली के दौरान, होली के टाइम पर, तो उसे कहते हैं पॉपडम, पॉपडम। नेक्स्ट है गुलाब जामुन, गुलाब जामुन खाए होंगे आपने, उसको इंग्लिश में गुलाब जामुन ही कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपने शक्कर पारे खाए होंगे, तो इसे कहते हैं इंग्लिश में स्वीट बाइट्स या कुकीज, स्वीट कुकीज, ठीक है। नेक्स्ट है नमक पारे, नमक पारे को कहा जाता है सॉल्टी बाइट्स, सॉल्टी बाइट्स। अब देखिए इतने सारे मिठाइयाँ और डिशेस और पकवान, पकवान को कहते हैं डिशेस, देखकर मुंह में पानी आ गया है ना। ये माउथ वाटरिंग क्या है? ये माउथ वाटरिंग फूड है, ठीक है। माउथ वाटरिंग में मुंह में पानी ले, ला, देने वाला फूड है, ठीक है। तो इसके लिए देखते हैं कि इतने सारे पकवान देखकर तो मेरे मुंह में पानी आ गया, इसको कैसे कहेंगे? तो seeing so many dishes made my mouth water, ठीक है। इतने सारी चीज़ें देखकर तो मेरे मुंह में पानी ही आ गया, ठीक है। नेक्स्ट है होली में होती है चहल पहल, और चहल पहल को कहा जाता है हसल बसल, हसल बसल, ठीक है। अब इसका एक सेंटेंस देखते हैं, there is a great hustle bustle in the market on festive season. Festival के सीजन में बहुत ज़्यादा चहल पहल होती है मार्केट में, ठीक है। नेक्स्ट है अगर हम कहें तो होली की विशेष दी जाती हैं, तो वो विशेष कैसे देनी है वो भी हम बताते हैं आपको। May you be blessed with a day full of colors, happiness, laughter and smile. Wishing you a very happy Holi. May the spirit of Holi brings you happiness, the warmth of Holi brings you joy and the joy of Holi brings you hope. तो ये आपको किसी को भी मैसेज करना है, ठीक है, होली की विशेष देनी है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, तो ये यहाँ पर होता है हमारा फिनिश, और ये वीडियो हमारी रिलीज़ हो रही, पब्लिश हो रही है रंग पंचमी के मतलब दिन पर। तो आप सभी को रंग पंचमी होली की बहुत बहुत ढेरों ढेरों शुभकामनाएं, ठीक है। Wish you a very happy Holi. Like, comment और सब्सक्राइब करना, शेयर करना मत भूलिए। जिसको भी देखिए, किसी की हेल्प करने से बेहतर सेलिब्रेशन कोई नहीं हो सकता है। तो ये वीडियो अगर आपको सही लगा है, आपको अगर पसंद आया है, तो आप बिल्कुल शेयर करिए आपके Friends, फैमिली, रिलेटिव्स में, ठीक है। और सभी की हेल्प कीजिए और wish them a very happy Holi. Goodbye till then.